नमस्कार, SunniceNews देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं उज्जवल मिश्रा। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री Imran Khan की पत्नी bushra bibi की दोस्त Farah khan दुबई फरार हो गई हैं। Imran Khan कुर्सी पर जाने और संसद के भंग होने के ठीक बाद Farah khan पाकिस्तान छोड़कर भागी हैं। फराह पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप विपक्ष ने लगाए हैं। यही नहीं, फराह के अलावा Imran Khan की पार्टी पीटीआई के नेता भी विदेश भाग रहे हैं। अब ये माना जा रहा है कि पीटीआई के नेताओं को विपक्ष की सरकार बनते ही जेल जाने का डर सता रहा है। यही वजह है कि वे देश छोड़कर भाग रहे हैं। गौरतलब है कि bushra bibi की दोस्त Farah khan की संपत्ति Imran Khan सरकार के कार्यकाल में चार गुना बढ़ गई। 2017 में उन्होंने अपनी संपत्ति 231.6 मिलियन यानी 23 करोड़ 16 लाख पाकिस्तानी रुपया बताई थी, जो 2021 से बढ़कर 971 मिलियन यानी 97 करोड़ 10 लाख पाकिस्तानी रुपए हो चुकी है। Farah khan को फरहत शहजादी और फरहा गुज्जर के नाम से भी वहां जाना जाता है। अब विपक्ष के साथ साथ Imran Khan के करीबी भी Farah khan पर सवाल उठा रहे हैं। इमरान के करीबी अलीम खान ने Farah khan पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा है कि Farah khan को पंजाब प्रांत में हर नियुक्ति और तबादले के लिए लाखों रुपए मिलते थे। उन्होंने दावा किया कि फराह ने कई शहरों में कई संपत्तियां खरीदी हैं और कई व्यावसायिक क्षेत्रों में लाखों रुपए निवेश किए हैं। दस्तावेजों के मुताबिक Farah khan ने 2019 में टैक्स एमनेस्टी स्कीम का फायदा उठाकर काला धन सफेद किया और स्कीम के तहत 328 मिलियन यानी 32 करोड़ 80 लाख पाकिस्तानी रुपए की संपत्ति घोषित की थी। दस्तावेजों में यह भी कहा गया है कि Farah khan ने लाहौर और इस्लामाबाद में लग्जरी संपत्तियां खरीदी। इसमें इस्लामाबाद के एक शानदार इलाके में बना विला भी शामिल है। एक रिपोर्ट के मुताबिक 2017 में फराह की संपत्ति 23 करोड़ 16 लाख पैंतीस हजार दो सौ सत्तानवे रुपए थी। इसके बाद अगले ही साल उनकी संपत्ति उनहत्तर करोड़ इक्यानवे लाख सैंतीस हजार आठ सौ उनतालीस रुपए हो गई। पाकिस्तान के बाहर उन्होंने यूएई में एक फ्लैट लिया है। इसकी कीमत लगभग एक करोड़ सत्तावन लाख उनचास हजार चार सौ उन्यासी रुपए थी। इस प्रकार पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर उनकी संपत्ति इकहत्तर करोड़ अड़तालीस लाख सत्तासी हजार तीन सौ अट्ठारह रुपए हो गई। साल 2020 में Farah khan की कुल संपत्ति चौहत्तर करोड़ तीन लाख एक सौ छाछठ रुपए तक पहुंच गई थी। दस्तावेजों के मुताबिक 2021 में उनकी संपत्ति सत्तानवे करोड़ अट्ठारह लाख उनहत्तर हजार एक सौ सत्तासी रुपए हो गई है। हमारी इस रिपोर्ट के बाद आपकी क्या राय है, हमें कमेंट में जरूर बताएं। बाकी की छोटी बड़ी खबरों के लिए SunniceNews को देखते रहिए। शुक्रिया।